हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले brand new Yamaha MT-15 के बारे में। जी दोस्तों, इस वीडियो में brand new Yamaha MT-15 का डिटेल रिव्यू मैं आपको देने वाला हूँ। क्या प्राइस आ रही है, क्या स्पेसिफिकेशन है, प्राइस भी इसका अपडेट हो गया है। दोस्तों मुझे लगा वीडियो बनानी चाहिए इसलिए वीडियो बना रहा हूँ, क्योंकि इसका प्राइस भी बढ़ चुका है, कंपनी ने इसका प्राइस और ज़्यादा बढ़ा दिया है और कुछ कुछ चेंजेस हुए हैं, तो सारी चीज़ें आपको मैं डिटेल्स में बताने वाला हूँ। तो चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं, बात करते हैं brand new Yamaha MT-15 के बारे में। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक के प्राइस के बारे में, आपको ये क्या प्राइस देखने को मिलती है। दोस्तों MT-15 ex showroom price आती है लगभग one lakh seventy three thousand, एक लाख तिहत्तर हज़ार रुपये के आसपास की आपको ये एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिलती है। बात कर लें इसके On Road Price के बारे में, तो पहले आपको मैं क्लियर कर दूं, हर एक स्टेट एंड सिटी में On Road Price में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, क्योंकि हर एक स्टेट की आरटीओ इंश्योरेंस चार्जेस में फ़र्क होता है। दोस्तों अभी mt 15 का जो प्राइस है भाई वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। दोस्तों अब ये On Road Price पता है कितनी आ रही है इसका? दोस्तों प्राइस हो गया लगभग इसका प्राइस हो गया लगभग टू लैख सिक्सटीन थाउजेंड, दो लाख सोलह हज़ार रुपये के आसपास की जो है अब दोस्तों आपको ये एक्स रूम प्राइस देखने को मिल रही है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों इसका जो प्राइस है कंपनी ने कितना ज़्यादा बढ़ा दिया है और मुझे ऐसा लगता है दोस्तों कि mt 15 कहीं ना कहीं अब थोड़ा सा ओवर प्राइस भी जा रही है। क्या आप मेरी बात से एग्री करते हैं तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। हालांकि कंपनी ने अपडेट भी लाया है भाई, मतलब टर्न सिंगल लैप है, U S D forks L E D है, U S D fork suspension है, डुअल चैनल ABS है, अपडेट भी कंपनी ने लाया था। बट फिर भी अगर मैं देखूँ एज अ प्राइस तो भाई कहीं ना कहीं कंपनी ने इसका जो प्राइस है दोस्तों थोड़ा ज़्यादा बढ़ा दिया है। I think थोड़ा सा प्राइस कम होना था, दो लाख अराउंड होती है तो ज़्यादा ये बेहतर हो सकती थी। आपको क्या लगता है दोस्तों इस बारे में, आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए दोस्तों अब आ जाते हैं Yamaha MT-15 के रिव्यू में, one of the best bike Indian market की सबसे ज़्यादा पॉपुलर बाइक के बारे में। सबसे पहले फ्रंट में आते हैं। फ्रंट में आप देख पा रहे हैं दोस्तों सबसे पहले बाइक में आपको छोटी छोटी एलईडी जो डीआरएल लाइट है वो आपको बाइक में देखने को मिलती है, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी आपको बाइक में देखने को मिलेगी। वही दोस्तों अब आते हैं इस बाइक की मेन लाइट में। मेन लाइट में दोस्तों इस बाइक में आपको सिंगल एलईडी प्रोजेक्टर लाइट मिल जाता है, ठीक है। लेकिन जब तक बाइक आप ऑन नहीं करेंगे तब तक लाइट ऑन नहीं होगी। तो मैं एक बार बाइक ऑन कर लेता हूँ, उसके बाद ऑन करने के बाद आपको दिखाता हूँ। ये देखिए मैंने ऑन किया और ऑन करके ऑफ कर दूंगा, लेकिन लाइट जो है इसकी ऑन रहती है। तो मैंने ऑन करके ऑफ कर दिया, फिर भी इसकी बाइक की जो लाइट है दोस्तों वो एन ऑन है, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये आपको ऑन रहेगी। हाँ, ये मैं पहले मैं न्यूटन कर लेता हूँ, उसके बाद मैं ऑन कर लेता हूँ। ये देखिए मैंने इसे ऑन किया, ऑन करके ऑफ कर दिया, फिर भी इसकी जो लाइट है दोस्तों वो ऑन है। और आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको सिंगल एलईडी जो प्रोजेक्टर लाइट है आपको बाइक में देखने को मिलती है। लाइट की इल्यूमिनेशन प्लस जो विजिबिलिटी है वो भी दोस्तों आपको इस बाइक में जो है बहुत अच्छी खासी देखने को मिल जाती है, ठीक। वह दोस्तों लाइट की इसकी जो मतलब नाइट में मैंने देखा कि नाइट में भी जो परफॉर्मेंस आपको मिलेगी ना लाइट की, वो भी आपको बहुत अच्छी देखने को मिल जाती है, ठीक। चलिए बात कर लेते हैं इस बाइक के दोस्तों अब टनल सिग्नल लैम्प के बारे में तो वो भी आपको यहाँ पे एलईडी देखने को मिलेंगे। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, कंपनी ने यहाँ पे जो एलईडी टनल सिग्नल लैम्प है इस बाइक में दिया है और LED turn signal lamp I think दोस्तों इस बाइक में होना भी चाहिए। बाकी फ्रंट में इस बाइक में आपको थर्टी सेवन एमएम के यूएसडी यानी कि अपसाइड डाउन सस्पेंशन मिलता है। कंपनी ने काफ़ी अच्छे जो सस्पेंशन है दोस्तों इस बाइक में यूज़ किया है। बात करें फ्रंट टायर साइज के बारे में तो फ्रंट में हंड्रेड एटी सौ अस्सी के आसपास के टायर साइज आपको फ्रंट में देखने को मिलेंगे। ब्रेकिंग में आते हैं। ब्रेकिंग में दोस्तों स्पेशल फीचर में इस बाइक में आपको बता दूं सबसे पहले dual channel anti lock braking system आपको बाइक में देखने को मिलता है। ये एबीएस है जो कि डुअल चैनल एबीएस आपको बाइक में देखने को मिल जाता है। बात करूँ प्लेट साइज के बारे में तो फ्रंट में टू एटी टू, दो सौ बयासी एम एम के आसपास की जो प्लेट साइज है वो आपको बाइक में फ्रंट में देखने को मिल जाती है। एंड ब्रेकिंग जो परफॉर्मेंस है दोस्तों वो भी आपको इस बाइक की बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। अब आते हैं इंजन में। दोस्तों इंजन टाइप में इस बाइक में आपको बता दूं वन डबल फाइव सी का liquid cool four stroke S O S C single cylinder engine आपको इसमें देखने को मिलता है। बात करें इसकी पावर एंड टॉर्क के बारे में दोस्तों ये मैक्सिमम पावर में बता दूं आपको मिनिमम लगभग एटीन पॉइंट फोर का पीएस पावर जनरेट करती है, फोर्टीन पॉइंट टू के आसपास का जो टॉर्क है दोस्तों आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। यानी कि पावर एंड टॉर्क आपको इस बाइक में अच्छा देखने को मिल रहा है। बट फिर भी 150 सेगमेंट के हिसाब से बाइक में पावर कम है तो इसकी परफॉर्मेंस इतनी अच्छी कैसे आ जाती है, उसका दोस्तों सबसे बड़ा कारण है इस बाइक में वीवीए टेक्नोलॉजी होना। जी दोस्तों इसमें आपको वीवीए टेक्नोलॉजी की मिलती है जिसे हम कहते हैं वेरिएबल वॉल्यूम इक्वेशन, और इस टेक्नोलॉजी की वजह से दोस्तों इसकी जो टॉप एंड परफॉर्मेंस है ना वो बहुत अच्छी निकल कर आती है। तो एक बहुत बड़ा जो है प्लस पॉइंट आपको इस बाइक पे देखने को मिल जाता है। वही दोस्तों ये छः गियर के साथ में आती है, लिक्विड कूल इंजन मिलेगा, इसमें आपको स्लीपर क्लच भी देखने को मिलता है। प्लस आपको बता दूं इस बाइक में आपको E twenty B S six norms वाला जो इंजन है वो आपको mt 15 में देखने को मिल जाता है। वही दोस्तों इस बाइक की जो बोर साइज है वो लगभग हमें देखने को मिलती है फिफ्टी एट एम एम की, स्ट्रोक साइज है लगभग fifty eight point seven M M के आसपास की मिलेगी। प्लस आपको पता है यामाहा का इंजन है तो इंजन क्वालिटी मिलेगी। बात कर लें माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में दोस्तों ये बाइक मिनिमम आपको लगभग 40 टू 45 के आसपास की माइलेज ऑफर कर देती है। कारण है इसका वीवीए टेक्नोलॉजी, वीवीए टेक्नोलॉजी होने की वजह से इसकी जो परफॉर्मेंस है वो अच्छी निकल कर आती है। वही दोस्तों आपको बता दूं इस बाइक की जो टॉप स्पीड है लगभग 120 टू 130 किलोमीटर पर आवर के आसपास की मिलेगी। एंड वही दोस्तों आपको बता दूं जीरो टू हंड्रेड में इस बाइक को लगभग 10 सेकेंड के आसपास के लगते हैं। ठीक, चलिए बात है रियर प्रोफाइल में। टेल लाइट में दोस्तों इस बाइक में आपको एलईडी जो टेल लाइट है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलेगी, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। रियर का लुक एंड डिजाइन भी इसका बहुत अच्छा है। रियर में 220 एम एम की डिस्क प्लेट है। रियर में बाइक में वन फोर्टी सेवेंटी के आसपास के टायर साइज मिलता है। प्लस रियर में इस बाइक में आपको जो एग्जॉस्ट है दोस्तों वो भी आपको बहुत अच्छा मिलेगा। रियर में आपको बाइक में डब्ल्यू पी के जो सस्पेंशन है वो आपको मिलेंगे, मोनोसॉक डब्ल्यू पी के नहीं, इसमें आपको मोनोसॉक सस्पेंशन मिलता है। काफ़ी अच्छी सस्पेंशन कंपनी ने दी है। सीट में दोस्तों इस बाइक में आपको सिंगल सीट आती है, इसमें स्प्लिट सीट नहीं आता। इसको लेकर थोड़ा सा लोगों को प्रॉब्लम है इस बात को लेकर, लेकिन I hope आने वाले समय में जो है कंपनी में भी इसमें दे सकती है स्प्लिट सीट। बात करें स्पीडोमीटर के बारे में, सबसे पहले आप की देख लीजिए कुछ टाइप की की आती है। स्पीडोमीटर में दोस्तों इस बाइक में आपको फुली डिजिटल मीटर आपको बाइक में देखने को मिलेगा। इसमें आपको काफ़ी सारे जो फीचर आपको देखने को मिलेंगे, जैसे स्पीडोमीटर है, टेकोमीटर है, ट्रिप मीटर है, ओडोमीटर है, क्लॉक है, एबीएस लाइट है, फ्यूल गेज है, सर्विस रिमाइंडर है, लो ऑयल इंडिकेटर है, लो बैटरी इंडिकेटर है, डिस्टेंट एम्प्टी इंडिकेटर है। प्लस बाइक में आपको दोस्तों ब्लूटूथ कनेक्टिविटी भी देखने को मिल जाता है। मतलब कहीं ना कहीं फीचर्स के मामले में भी दोस्तों बाइक बहुत ज़्यादा अच्छी निकल के आती है और फीचर्स के मामले में मुझे लगता है कि ये बाइक जो है और ज़्यादा बेहतर लेकिन हो सकती है अगर कंपनी इसमें थोड़े बहुत अपडेट लाए तो। बाकी कोई डाउट नहीं है, बाइक तो आपको बहुत अच्छी देखने को मिल ही रही है। ठीक, तो ये था दोस्तों इस बाइक का engine specification plus speedometer plus इस बाइक का ओवरऑल रिव्यू। बात करें इसकी डिमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में दोस्तों बाइक की ओवरऑल लेंथ है 2015 mm की, ओवरऑल जो विड्थ है वो 800 mm की है, ओवरऑल हाइट 1070 mm की है, ग्राउंड क्लियरेंस 170 mm का है, व्हील बेस 1325 mm का, कर्व वेट 140 141 kg का है, फ्यूल टैंक कैपेसिटी 10 लीटर की है जो कि आपको बाइक पे देखने को मिल जाती है। सो ये दोस्तों ब्रांड न्यू 2024 Yamaha MT-15 का कंप्लीट स्पेसिफिकेशन रिव्यू। अब दोस्तों आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना आपको दोस्तों ये बाइक कैसी लगती है। पर्सनली यार मुझे तो ये बहुत ज़्यादा पसंद है, आपको कैसी लगती है आप बताइएगा। अब हर किसी की अलग अलग पसंद होती है। आई होप लेकिन आपको भी mt 15 अच्छी लगती होगी, क्योंकि मेरे हिसाब से दोस्तों mt 15 है भी एक परफेक्ट बाइक। कंपनी ने इसे बहुत बेहतरीन से बनाया है, लुक हो, डिज़ाइन हो, पावर हो, परफॉर्मेंस हो, माइलेज हो, हर चीज़ में बाइक एकदम मस्त निकल कर आती है। बाकी दोस्तों आपको ही कैसी लगती है आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। उम्मीद करता हूँ एक छोटी सी इंटरेस्टिंग वीडियो दोस्तों आपको अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करेगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव यू ऑल, जय हिंद, वंदे मातरम।